हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ how to make PPT presentation in mobile. यानी अगर हमारे पास लैपटॉप कंप्यूटर नहीं है तो हम mobile से अगर कोई पीपीटी प्रेजेंटेशन बनाना चाहें तो वो कैसे बनाएंगे, ये देखने के लिए चलिए अब हम चलते हैं अपने WPS office software पे, जिसको डाउनलोड करना मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया हुआ है। अगर आपको करने का लिंक देखना है तो आप मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं। इसको मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक सेंड कर दूंगी। ये हमने देखिए WPS office open किया है। यहाँ पर एक आपको नीचे प्लस का साइन नज़र आएगा। जैसे ही मैं प्लस पे क्लिक करूँगी वो यहाँ हमें मल्टीपल ऑप्शंस दिखाएगा, जैसे कि new scan, new memo, new spreadsheet, new presentation, new document. हमें क्या बनानी है? न्यू PPT प्रेजेंटेशन। तो मैं न्यू प्रेजेंटेशन पे क्लिक करूँगी। ये
के ऊपर जहाँ लिखा हुआ आ रहा है double tap to add title, यहाँ पे हम डबल टैप करेंगे। जिस भी टॉपिक के ऊपर हमें पीपीटी बनानी है तो उसके लिए मेन पेज, फ्रंट पेज बनाने के लिए हम यहाँ पर उसका टाइटल देंगे। मान लिया टाइटल हमें देना है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, ये हमने लिख दिया। और नीचे ऐड सब टाइटल में हम डबल टैप करके जिसको सबमिट करनी है उसका नेम, या जो सबमिट कर रहा है उसका नेम, जो प्रेजेंट करने जा रहा है उसका नेम, कुछ भी हम लिख सकते हैं। चाहे हम अपनी क्लास का नेम, जिस भी क्लास से हम हैं, तो वो जैसे मैंने यहाँ पर लिखा BSc one, BSc first year, ठीक है। ये हमारी फर्स्ट स्लाइड बन के तैयार हो गई। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्लाइड ऐड करनी है, जिसके लिए नीचे आपको ऑप्शंस नज़र भी आ रहे होंगे, स्लाइड और पिक्चर नज़र आ रहा है लिखा हुआ। उसमें मैं अगर स्लाइड पे क्लिक करूँगी तो यहाँ हमारे पास कई सारे लेआउट्स नज़र आएंगे। ये देखिए काफ़ी सारे हैं जिसमें हमारे अलग-अलग स्टाइल्स हैं। मैं जिस भी स्टाइल को चूज़ करूँगी, मैं सेकंड वन चूज़ करती हूँ, क्लिक किया मैंने तो यहाँ हमारे पास फिर से मेन हेडिंग के लिए आ रहा है double tap to add title. मैं इस पे लेती हूँ, जैसे इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर में हम सबसे पहले कंप्यूटर की डेफिनेशन के लिए लिखेंगे। हमें यहाँ लिखना है what is कंप्यूटर। मैं यहाँ बताऊंगी कंप्यूटर की डेफिनेशन, व्हाट इज़ कंप्यूटर। ये मैंने हेडिंग ले लिया है। नीचे double tap to add title, यहाँ पर हम डेफिनेशन को लिख देंगे। अब डेफिनेशन मैंने पहले से ही कॉपी की हुई है, मैं यहाँ पेस्ट कर देती हूँ। कंप्यूटर की डेफिनेशन यहाँ पर आ गई है। कॉपी पेस्ट करने का वही सिंपल तरीका है, कहीं से भी जहाँ से भी आप लोगों को कोई भी टेक्स्ट उठाना है कॉपी करेंगे और यहाँ पेस्ट करने के लिए उसके ऊपर टैप करके रखेंगे और पेस्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पर किया। ये हमारी सेकंड स्लाइड बन गई है। अब मैं नई स्लाइड ऐड करना चाहती हूँ तो मैं फिर से नीचे स्लाइड के ऊपर क्लिक करूँगी और मुझे नेक्स्ट स्लाइड जो लेनी है आ, उसमें मुझे लिखने हैं कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर। तो उसमें मुझे क्या चाहिए होगा, इसी टाइप का पेज चाहिए होगा जिसमें हमारा हम डायग्राम भी लगा सकें। तो हमारा ये नीचे एक आ रहा है पिक्चर विद कैप्शन, मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ। लेफ्ट साइड वाले में मैंने फर्स्ट बॉक्स के अंदर डबल टैप किया है, वहाँ मैं हेडिंग डालती हूँ कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर, ये हेडिंग बनेगा। और नीचे मैं डबल टैप करके कंपोनेंट्स लिख देती हूँ कंप्यूटर के, जैसे कि ले लेते हैं हम मॉनिटर, एंटर करके नेक्स्ट है CPU, input devices, output devices सब होते हैं, जैसे कि प्रिंटर है, कीबोर्ड है और माउस है, बहुत सारे हैं जो हमें याद आ रहे हैं इस टाइम, हम वो लिख देते हैं। ये सिर्फ एक आपको प्रेजेंटेशन बना के दिखा रही हूँ मैं, तो आप जो चाहें आप इसमें बना सकते हैं। अब राइट साइड पे आ रहा है double tap to add picture, तो यानी मैं यहाँ पर जैसे ही डबल टैप करूँगी मुझे यहाँ पे पिक्चर ऐड करने के लिए पेज खुलेगा। यहाँ से मैं कोई सी भी पिक्चर जो भी मैं चाहूँ ऐड कर सकती हूँ। मेरे पास यहाँ कुछ कंप्यूटर के पिक्चर्स पड़े हुए हैं, वो मैं यहाँ से क्लिक करके ओके करती हूँ, तो ये हमारे पास कंप्यूटर का पिक्चर यहाँ पर आ गया है स्क्रीन पर। इसको मैंने यहीं सेट कर दिया है, चाहे तो हम इसको रिसाइज कर सकते हैं। अगर हम साइड में अगर इसके क्लिक करते हैं तो ये रिसाइज हो जाएगा।
ये देखिए, अब हमें क्या देखना है, जैसे मैंने इधर ये कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर के पॉइंट्स लिखे हुए थे, इनमें मुझे बुलेट्स ऐड करने हैं। बुलेट्स ऐड करने के लिए हम क्या करते हैं, होम टैब में जाते हैं। सबसे नीचे हमारे पास ऑप्शन दिया हुआ है, एक तो ऑप्शन दिया हुआ है डॉट्स वाला, जैसे आप लोग कंप्यूटर में करते हो बुलेट्स एंड नंबर्स ऑप्शन आता है वहाँ पर। तो बुलेट्स में क्या आता है, आपके अलग अलग स्टाइल्स आते हैं, डॉट आते हैं, सर, सर्कल्स आते हैं, अलग अलग स्टाइल आते हैं। और जो नंबरिंग होती है उसमें नंबर आते हैं one two three A B C first second third etcetera, बहुत सारे आपके पास आते हैं। तो हम यहाँ से ले लेते हैं नंबरिंग वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये हमारे पास नंबरिंग आ गई। अब मुझे इसमें और भी फॉर्मेटिंग करनी है, तो यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन दिया हुआ है साइज़, जिसमें से मैं साइज़ को टेक्स्ट के जितने भी मैं इंक्रीज़ करती जाऊँगी, यहाँ से नंबर जो भी मैं लूँगी उसके अकॉर्डिंग नंबर इंक्रीज़ होता जाएगा। फिर मैं बैक आती हूँ। अब यहाँ से मैं बोल्ड करना चाहूँ तो मैं बी पे क्लिक करती हूँ तो ये बोल्ड हो जाएगा। इटैलिक के लिए आई, यू पे क्लिक करेंगे तो अंडरलाइन। अभी ये हम मेन सिंपल टेक्स्ट लिख रहे हैं तो हमें यहाँ ये करने की ज़रूरत नहीं है, मगर हम हेडिंग को बोल्ड करना चाहते हैं कि हमारा हेडिंग बोल्ड में आए, तो मैंने हेडिंग को सिलेक्ट किया और बोल्ड पे क्लिक किया। अगर मैं हेडिंग का साइज़ अभी थर्टी टू है, मैं इसको और इंक्रीज़ करना चाहती हूँ, थर्टी सिक्स मैंने किया, तो ये हमारा इस तरह से पेज तैयार हो गया। ये देखिए अब क्या है नेक्स्ट, हमारी, अब मुझे नेक्स्ट स्लाइड ऐड करनी है। अभी हाँ, इस स्लाइड में एक चीज़ रह गई है जो मैंने अभी आपको नहीं बताई, चेंज पिक्चर। मैंने ये पिक्चर सेलेक्ट की हुई है, नीचे ऑप्शन आ रहा है चेंज पिक्चर, क्लिक करेंगे हम। अगर मुझे ये पिक्चर हटा के कोई और पिक्चर लगानी है, जैसे ही मैंने चेंज पिक्चर पे क्लिक किया था, मेरे पास ये विंडो ओपन हुई थी, मैंने यहाँ से दूसरी पिक्चर सेलेक्ट की, ओके किया और ये मैंने पिक्चर को चेंज कर दिया। ठीक है, ये हमारे पास नेक्स्ट स्लाइड बन गई है। अब मैं आगे चलती हूँ, स्लाइड एक और ऐड करती हूँ। उस स्लाइड में भी मैं चलो पिक्चर ही लगाती हूँ। उसमें मैंने एक ब्लैंक स्लाइड ली है बिल्कुल, जिसके अंदर कोई भी बॉक्स नहीं नज़र आ रहा है आपको बना हुआ। ये देखिए, अब मैं नीचे से यहाँ आपको स्लाइड का ऑप्शन तो बता ही चुकी हूँ, दूसरा ऑप्शन है पिक्चर का। हम पिक्चर चाहें तो डायरेक्ट यहाँ से भी लगा सकते हैं। मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, हमारे पास पिक्चर्स ओपन हो गई। जो पिक्चर मैं चाहूँ वो यहाँ से लगा सकती हूँ।
ओके किया, ये पिक्चर बन गई है। इसको मैं रिसाइज कर देती हूँ, फुल स्क्रीन पे कर देते हैं हम इसको सेट। जितनी बड़ी हमारी स्क्रीन है उसके अकॉर्डिंग हमारी पिक्चर सेट हो गई है। ठीक है, ये हमारी एक तरह से प्रेजेंटेशन तैयार हो गई। चार स्लाइड्स बन गई हैं हमारे पास। एक में जो जब भी हम कोई भी प्रेजेंटेशन लास्ट एंड करते हैं, हम एक लास्ट स्लाइड रखते हैं thank you के लिए। Thank you में हमें क्या चाहिए, सिर्फ टाइटल ही चाहिए, तो हम यही वाली स्लाइड ले लेते हैं। इसमें से हमें डबल टैप करके लिख देना है thank, thank you, thanks, आप जो लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। Thank you लिखा, नीचे चाहे तो आप अपना नेम डाल सकते हैं, जो भी आपका नेम है। ये आपकी, अगर आप लोगों ने स्लाइड में कलर ऐड करना है तो आप उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन है टेक्स्ट कलर का। ये मैंने अभी आपको होम टैब में ऑप्शंस बताए थे। अब मैं इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर के टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहती हूँ। फ्रंट पेज का है इसलिए हम थोड़ा सा इफेक्टिव बनाने के लिए उसको कलरफुल करते हैं, तो मैंने उसको कलरफुल किया। नेक्स्ट ऑप्शन आपको नज़र आ रहा होगा टेक्स्ट बॉक्स। ये वाला भी ऑप्शन हम यूज़ करके फिल कलर ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर। इसमें बैकग्राउंड कलर हमारी जो भी सिलेक्ट किया हुआ है हमने ब्लॉक, उसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। ये मैंने ग्रीन कलर लिया है बैकग्राउंड पे, और फ्रंट पे हमने जो टेक्स्ट लिखा है वो लिखा है मैरून कलर से। तो ये हमारी क्या है, ऑलमोस्ट स्लाइड बन के तैयार हो गई है सारी। अब ये नीचे बॉर्डर स्टाइल आ रहा है, बॉर्डर कलर आ रहा है। आप ये सारे ऑप्शंस अप्लाई करके देखिए, इसके जिस पे भी हम क्लिक करेंगे उसके अकॉर्डिंग हमारा, जैसे ये बॉर्डर कलर मैं ले लेती हूँ ब्लू, तो ये ब्लू आ जाएगा बॉर्डर का कलर। ये देखिए बॉर्डर के चारों तरफ लाइंस लाइट ब्लू कलर में नज़र आ रही है। बहुत पतली लाइन है इसलिए तेज ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है। ये हमारी स्लाइड बनके तैयार हो गई है। अब मैं इसको लास्ट बचा है हमारे पास कि हम इसको सेव करेंगे। सबसे ऊपर डन के साथ जो ऑप्शन है उस पर क्लिक किया मैंने, सेव। अब यहाँ पर दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं हमारे पास, फ़ोन या माय डॉक्यूमेंट। हमें जहाँ भी सेव करनी है फाइल क्लिक करेंगे। मैंने फ़ोन पे क्लिक किया, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर टू लिखा हुआ है, मैं इसको डिलीट करके नेम लिख देती हूँ कंप्यूटर।
कंप्यूटर की प्रेजेंटेशन बना रहे हैं, कंप्यूटर, और आगे एक्सटेंशन आई हुई है डॉट पी पी टी एक्स, तो ये पावर पॉइंट की एक्सटेंशन होती है। मैं अब सेव पे क्लिक करूँगी तो हमारी ये file computer dot P P T X के नाम से सेव हो गई है। अब हम डन पे क्लिक कर देंगे। ये हमारी प्रेजेंटेशन जो बनी है वो ये नज़र आ गई है यहाँ पर। अब मैं इसको क्लोज़ कर देती हूँ। क्लोज़ करने के बाद अब हम यहाँ पे जो हमारी लिस्ट नज़र आ रही है उसमें से हम सर्च करते हैं जो भी हमने प्रेजेंटेशन बनाई थी। कौन सी बनाई थी? ये जो सबसे पहली कंप्यूटर लिखा हुआ नज़र आ रहा है। अब हम उसको ओपन करके देखते हैं। यहाँ पे हमारी वो प्रेजेंटेशन नज़र आ गई है। यहाँ को, यहाँ हम इसको प्ले करेंगे। प्ले पे क्लिक किया तो ये जैसे प्रेजेंटेशन आपकी स्लाइड शो होता है उसी तरह से आपकी स्लाइड शो हो जाएगी। वन बाय वन आपकी स्लाइड्स चलेंगी। अब मैं बैक करके इसको बंद कर देती हूँ। अब ये हमारी प्रेजेंटेशन बन के तैयार हो गई है। अगर हमें इसमें कुछ चेंजेस करने हैं तो हम एडिट में जाके चेंजेस कर सकते हैं पहले की तरह, जैसे हम प्रेजेंटेशन बना रहे थे उसी टाइप से। फिर हम डन पे क्लिक करेंगे, जो भी हमने चेंज किए डन पे क्लिक करके वो हमारी प्रेजेंटेशन तैयार है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.